सब्सक्राइब करें india top news चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें। india top news अपने क्षेत्र की खबरें सबसे पहले पाएँ।
नमस्कार, india top news में आपका स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज। वर्ष की मासूम के साथ दुष्कर्म करने वाला आरोपी हुआ गिरफ्तार, भेजा गया जेल। महोबा में बीते रोज छह वर्ष की मासूम के साथ सुनसान इलाके में दुष्कर्म की वारदात मामले में पुलिस अधीक्षक ने गंभीरता दिखाते हुए आरोपी के खिलाफ न केवल मुकदमा दर्ज किया बल्कि आज आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया गया है। वहीं पुलिस ने पीड़िता का मेडिकल परीक्षण कराकर अग्रिम कार्रवाई शुरू कर दी है। दरअसल आपको बता दें कि यह वारदात शहर कोतवाली क्षेत्र के एक गांव की है। बताया जाता है कि बीते रोज छह साल की मासूम बच्ची अपनी मां के साथ जंगल में लकड़ी इकट्ठा करने गई हुई थी। तभी गांव का ही रहने वाला युवक जिसका नाम साहिल उर्फ गब्बू है वह बहला फुसलाकर मासूम बच्ची को ले गया और दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दे डाला। पीड़िता की चीख पुकार सुन उसकी मां और आसपास के लोग इकट्ठा हो गए तो आरोपी धमकाता हुआ मौके से फरार हो गया। पीड़िता ने अपनी मासूम बच्ची को ले जाकर शहर कोतवाली में आरोपी के खिलाफ नामजद तहरीर दी और बताया कि गांव के ही रहने वाला 21 वर्षीय साहिल उर्फ गब्बू ने उसकी मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म किया है। जैसे ही इसकी जानकारी पुलिस अधीक्षक सुधा सिंह को लगी, उक्त मामले में तत्काल मुकदमा लिखने के आदेश दिए गए और पुलिस ने धारा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छिहत्तर ए बी, पाँच सौ छह और छह पाक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। फरार आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर एसपी के सख्त आदेश के बाद गठित की गई टीम ने आरोपी को आज रैपुरा खुर्द गांव के पास से गिरफ्तार किया है। पुलिस द्वारा मासूम पीड़िता का मेडिकल परीक्षण महिला अस्पताल में कराया गया तो वहीं आरोपी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उसे जेल भेज दिया गया है।
हाँ, थाना कोतवाली में एक छह वर्ष की बच्ची के साथ दुष्कर्म की घटना प्रकाश में आई थी। उसके पिता के द्वारा एफआईआर पंजीकृत कराई गई है। एक व्यक्ति के खिलाफ इस संबंध में उसको तत्काल गिरफ्तार करके और उसको जेल भेज दिया गया है और अग्रिम विधिक कार्रवाई, बच्ची के बयान और मेडिकल की कार्रवाई हो गई है। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।